कुछ हुआ कुछ तोड़े आइद इसकर्स अपकिक फैस इफ्यभिया आपक पॉनेंट शिस्टम हम पढ़ रहे हैं बस्ट second year unit second physical chemistry का unit second day और unit का नाम है phase equilibrium यानी प्रावस्ता सामने और इस phase equilibrium यानी प्रावस्ता सामने कहलदर हम पढ़ रहें two component system two component system में आज का हमारा जो topic है वो है जिंक magnesium system जो कि आप पोड़ में दिखाई देरा अब जिस Male system system के बात कर रहे हैं इसको हम लोग एक नाम से जान हम थे लिखाए आने बें सारवां कसम क्या कहाने सर्वां क सम ällt कि नाम दिया सर्वां कसम गलनान करते वाले योगी वाला स्टम तो जिन्ग मैंटीं से संत्व गलाग वाला एक तंठ और इस सर्वां वासं को इंगलिश में कॉंग्यूरेंट के मेल्तिंग फॉइंट सिस्टम भी अब जिसस्टम के मात करें जिन्ग मैंटीं सिस्टेम एक कॉंग्योरेंट मैंटिंग सिस्टम है यह सर्वान किसम गर्लाइख वाले योगिक का एक तंतर है अब जब हम इस टूब कंपोनेट्ट सिस्टम यह निदो गटक कि बात कर रहें तो जब दो सब्सक्राइब दो गटक जब आपस में अभी आ करते हैं आपस में र स्टेट से अपनी लिक्विड इस्टेट में जब कनवर्ट होते हैं तो ऐसे सिस्टम को हम कॉंग्यूरेट मेल्टिंग पॉइंट सिस्टम यही सर्वान कसम गल्लांक बाला तंत्र के पर अर्था वह तेमप्रेचर जिस पर हो सवस्था से अपनी ही त्रब अवस्था में सोलेट से अपनी ही लिक्विड स्टेट में परीवर्थित हो जाए उसे क्या कहा जाता है तो सर्वान कसम ताप कहा जाए अब इससे सर्वान कसम ताप यहीं कॉंग्यूरेट मेल्टिंग पॉण्ट की जब हम बात कर रहे हैं तो इसमें हम लोग पढ़ रहे हैं जिक मैगनेशम सिस्टम के अंदर क्या क्या होता है यह आप और बोर्ड पर देखें तो एक ग्राफ बना दिखाई दे रहा है यह ग्राफ जिक मैगनेशम सिस्टम को रिप्रेजेंट करता है सबसे पहली बात देखें तो यह कौन सा सिस्टम है तो हम लोग जाते हैं कि यह एक टू कंपोनेंट सिस्टम है यानि कि दो घटक कंटर है है तो गंपोनेंट सिस्टम लगलब की दो घटक कंटर है इसमें तो इसमें दो घटक दिखेंड करेंटS ए और दूसरा इसके मैगनेशम है तो यह दो गटक से मिलकर बना हैं एक जिंक और मैंगिशाम अब हम यह कह रहे हैं कि इसके अंदर कितनी प्रावस्ता हो सकती है तो इसमें आपको जो फेज दिखाई दे रही है वो टोटल फोर फेज उती है चार प्रावस्ता है अगरे चारों प्रावस्ताओं कि तरफ चलते प्रावस्ताओं कि वोन कि तो हो एंग को सोलिड एंजी फोस मैंगिशाम दूसरी जो प्रामस्ताओं ऑप्रावस्ताओं कि है तिखाई दे रही है ईसम इमजी जो घैरी आपको दिखाई डे तोSome में डैस ओर चोधी जो फेज इसके अंदर इन्न दो दोटों का Bayern तो solution of Mg and Zn जिंक और magnesium या magnesium और जिंक का विलियन यह पूरा जो ग्राफ है यह किसके बीच में पॉट किया गया है तो temperature और composition यानि कि तापमान और संगटन के बीच में इस ग्राफ को हमने प्लॉट किया है इस ग्राफ को हमने खीचा है अब जब हम इस ग्राफ के बात कर रहे है तो यह संपूर ग्राफ में temperature क्या है प्रेशर क्या है तो इसमें pressure constant है यानि एक वायू मंदल यह राफ यानि वाल एक्मोस्परिक प्रेशर पर इस गर्व को यह सिस्टम को हमने डाफ किया अब हम वन बाइवर इसमें समझते हैं इसको देखते हैं इसको कैसे बढ़ सकते हैं तो हम चलते हैं अगर हमार कोने कहा है कि अधिशा तू कमपोईने सस्टम टोडल फेस क्लियर ग्राफ और टोड़ इस तेंपरेशर और अब वन बाइवर उसको पढ़ने जारे हूं अब देख रहे हैं एक एक्सेस पर तेंपरेशर लिया और दूसरे एक्सेस पर आपने मोलर कमपोईशन लिए हमें य जहां पर मेंगेशन है और 650 डिगरी संटीग्रेट शेसो बचाजी इस मैगेशन का क्या होता है मैंटिंग पॉइंट यहीं की करना होता है दूसरी दर चले आपको पॉइंट भी दिखाए देरा है जो कि जिस पर 100 पर सेंट होता है और इस पॉइंट भी पर जीट का मैंटि 40 डिगरी संटीग्रेट होता है अब हम जब पॉइंट अपर रहे हम बात कर रहे हैं सबसे फर्स्ट पॉइंट भी जिसको हम करें वक्र एसी ही है करव ऐसी हम कहां पर है अब पॉइंट एपर ड़रो ए से सी कि दरपार अब जब पॉइंट एपर है तो इसे मैगनेशम का फ कि एको मैगनेशम का क्या क्या कहला हैंगा फ्रीजिंग पॉइंट के सकते हैं ऐसे तो इसे मीक्र ने इसे को पॉइंट कौनों टेस थे पॉइंट कर्व कहते हैं अब जब हम इसको पूरे को ए से सी तक को हम मेंगनेशन का फ्रीजिंग पॉइंट वक्र कह दें इंदी बोले तो दवरणा को मेंगनेशन है जिसका मेंगनेशन में धीरे धीरे जिंक मिलाए जाता है तो जिंक मिलाने पर हम पॉइंट ए से सी की तरफ आते हैं जब हम पॉइंट ए पर है तो पॉइंट ए से जब जिंक मिलाए जाता है तो पॉइंट सी की तरफ आते हैं अब मेंगनेशन का जो मेंटिंग पॉइंट था उस पर जिंक मिलाने पर हमें करों वी से मिलता है और हम पॉइंट एपर ओदे हैं तो कोई पर सिभारत हैं एक नहीं फेज यह एक नहीं प्रावश्था और सी दिखा याजी एव जीजर एडेड ट्वीज़ दिखाई दिखाई देपले प्रेये तो हम क्या क्या सकते हैं कि point c पर नहीं प्रावस्ता, point c पर कौंसी प्रावस्ता नहीं प्रावस्ता, कौनसी amg z and twice हमें दिखाई देने लग जाते हैं। अब, जब हमें इस point में क्या दिखाई देर लगी ? प्रावस्ता दिखाई तो यहां मरे दिंट degree of freedom दिका लें। जेसे तो जैसे हम्हें लोग जानते दी सी माइनस की बड़स हैं का चब रहा हुँ झाहिए ग माइनस कि माइनस की मिला सोम्हें को gems esther कि यह का में तो हमने दो प्रावस्ता है यहां पर दिखाए दिए तो एसी कंडिशन में हमारे बास में कंपोनेंट कितने हैं टूम्स तो डिगरी ऑफ रडम कितना हो जाएगा वन हो जाएगा यानि इसको हम लोग एक चर्दकर यानि कि यूनी वेरीज सिस्टम के नाम से जानते हैं इसको यूझ कोलते हैं इतो खर जो एसी हर और पसको फ्रेंट है जो सै कर फ्रेंट। टूरम फट्ट है कि टो पॉंट है कि इसको इस स्रूपां को सी youtube पूंड ओप cinth की सेकंड प्रावस्थाइं' 221 दिंदु सी की बात की जिसाथ जब हम पॉंप सी पर हैं तो हमें यहाँ पर तीन फेस एक साथ दिखाए देनी प्रावस्था डिखाए देनी यह तीर प्रावस्था मेर्टिंग पॉइंट को रिप्रेजेंट करता है जब हम इसको डाउन कर रहे हैं तो डैफिरेंटली यह किस कंडिशन में चला गया सोलिड कितनी प्रावस्ता है आपर यहां पर टोटल तीन प्रावस्ता हैं है कितनी फेसे सबसे पहली तो सोलिड मैंगेशिन पहली जब टेफदया यह तो मैंगेशिम लिक्विड स्केट से सोलिड इस्टेट विकला करना और तो पहली तो मैंगेशिन बात दूसरी कंडिशन की बात कर रहा हूं तो यहां एंजी जेडेंट्वाइस जब में जीन को मिलाए जा रहा है तो हमें इस पॉइंट पर टोटल कितनी प्रावस्ता मिल गई तीन तो इस पॉइंट को एक्युक्टिक पॉइंट कहा जाता है लिए पॉइंट कहें इसको गलन कृण्टिक बिंदो सि कहता है जा किये इसको गलन कृण्टिक बिंदो सिटूक्तिक पॉइंट स्uses प्रावसं की बाता हenne A is equal to C minus P plus 1 A is equal to 2 minus 3 plus 1 तो A is equal to क्या हो गया कहने का मत्तब है कि यहाँ पर component C जो है वो कितने है दो हो गए एक तो component क्या है जी दूसरा phase कितनी प्रावस्ता है गिलोगे लिग्रियो शेड़म क्या हो गया जी रो यानि कि यह यूनि वेरियंट सोरी नॉन वेरियंट सिस्लाम यानि कि अच्छर करता है लिएद अब हम बात करते ही C से D की तरब जारे में तो थर्ड पॉइंट के बार में जी रहें आप फोर्ड पॉइंट की तरब सोरी थर्ड पॉइंट आवारा वर्त्रग C D कर्ड C D हम का परें C हमें का जाना है D पर तो C सेड़ पॉइंट C पर और अधीक मात्रा में और मोर क्मांटिटी में जीग को जब मिलाया जाता है तो टेंपरेचर बढ़ने लगता है और जब यह टेंपरेचर बढ़ता है तो पॉइंट D का टेंपरेचर बढ़कर 576 डिग्री सेंटिग्रेट हो जाता है यहां पर मैगनेशन के कंपेर में जिंप की क्वांटिटी जाता हो जाता है और इस क्रागोपोईधियम पे जो की C से D की तरफ जा रहा है इससे हम लोग MgZN twice का MgZN twice का freezing point करो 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 है यानि कि MgZN twice का दवनान तो पकर कहा जाता है इस संपुण करो पर किस पर C से D तक की बाद हो है तो इस संपुण करो यानि कि point C से D तक मैगनेशन योकिक में परिवर्टी करोंगे मैगनेशन इस में परिवर्टी करोंगे तो यहां पर आपको दो प्रावस्ता दिखाए दिए एक तो MgZN twice तो हमें दो प्रावस्ता यहां पर दिखाए दिए clear तो हम कहें कि बग्रस सिधी पर भी हैं निकालें कंटेस्ट रेजुल से एकोल तो C minus P plus 1 तो F equal to 2 minus 2 plus 1 तो F equal to 1 ने डिवर्टी और दमान हो गया इसको हम बोलते एक अच्छा तन्थ अब हम आगे concurrent might be coin इस तरह फोर्स पॉइंट ने सर्वान गिसम गलनांक क्या दिया हुआ है B सर्वान गिसम गलनांक B यानि इसको नो concurrent क्या कहेंगे melting point अब यह जो concurrent melting point D जो आपको दिखाए दे रहा है जिसका temperature इतना है 576 degree centigrade जिसका temperature इस point deeper solid yogic work mental हमें दो प्रावस्ताँ यहां पर मिल जाए कितनी मिल गई mgz एड़ ट्वाइट हमें दो प्रावस्ताँ है ठीक है तो हम कहें तो यहां पर हमें प्रावस्ताँ की संख्या जो है वह कितनी हो गई दो प्रावस्ताँ बट यहां पर गटक यानि कंपोजिशन प्रावस्ताँ पर सिर्फ एक है और वो क्या है mgz एड़ टू तो हम यह कहेंगे कि बिन्दू दीपर क्या है तो बिन्दू दीपर एक गटक यानि वन कंपोनेंट mgz एड़ ट्वाइस है और वहां पर प्रावस्ता इतनी है दो है एक तो पिगली हुई अवस्ता में और दूसरा सोलिड इस्टेट में तो हमें कितनी प्रावस्ता है वेगी दो तो जब हम कंटेंस फेजुन की बात करते हैं तो कंपोजिशन कितना है एक क्योंकि सिर्फ हमें mgz एड़ ट्वाइस है प्रावस्ता है कितनी है यहां पर दो एक तो एक तो एक की किवड़ तो तो इस अवर कंपोनेंट सिस्टम सिर्फ बात किसी के वह लियाद रगना हम पॉइंट की बात होगा पुरस सिस्टम की बात नहीं करेंगा पुरस सिस्टम में तो जो सी है वो कंपोजिशन जो है वो घड़वों की संख्या दो है नमबर ओंपोनेंट स्टू है पर हम पॉइंट बात कर रहें तो पॉइंट इपर एंड जाइड टूई होगा से इसके लबात कुछ नहीं होगा अब हम बात करते हैं इसके बात में पॉइंट बी से इपकर नहीं प्लिप्ट पॉइंट ए करवग डिए करपड़ी अब हम काम पर आगे हम पढ़ेंगे अब डी से इक की तरफ चलिए वो डी से इक की तरफ चलिए हम यह कह रहे हैं कि योगिक में जेड़ और मिलाते हैं मेंवें जीनक और मिला तो ऐसे कंडीशन में मैल्टिद पॉइंड यानि गल्लाक का अवन हो जाता और इस को यह से पॉइंट एक तो इस की क्या होता है एक तो सोलिट एमजी जैने टो और रिक्विड सामें अवस्था में तो क्या हुग पहूँ दो phasers हो जाओ दीमा दो प्राबस्था है कौन सी एक तो solid mg, zN2 और दूसरी मेंट सामे अवस्था में यहां पक्यों को कि इस component इतना होगए तो 2 एक तो magnesium और दूसरा क्या हो जाओ जी तो इस तरीके से two component हो जाते हैं जब दो गटब हो जाते हैं तो f equal to c minus 3 plus 1 तो f equal to 2 minus 2 plus 1 तो f equal to क्या हो जाते हैं जीरो है तो इसको हम लोग क्या बोलेगी है यह एक अचर तंत्रे कि नोन वेरियंट सिस्टम है और इस पॉइंट इको भी हम लोग एक्यूप्टिक पॉइंट यानि गलंत्रांतिक बिंदू के नाम से जाते हैं इस वेल्यू पर किसी भी घंटक में जो मैंटिक पॉइंट होता है वह कम हो जाते हैं यहां पर फोस वह द्रव योगी equilibrium condition यानि की सामने वस्था पॉइंट अब हम चल रहें वर्क वी इसलिए लास्ट जोपा करें कि तो पॉइंट के बार देश्ट प्रफ वर्क रूब कर वी की तरफ चलिए तो पॉइंट बीक और जिट का मैंटिंग पॉइंट पॉइंट 430 डिए संटिग्रिट यांपर पॉइंट इसको जिक्राफ रेजिंग पॉइंट कर जाता है तो हम यहां पर देखेंगे कि जिट के मैंटिंग पॉइंट में कमी आती है निकिटिवे जाए इस पॉइंट पर हमें एक नहीं प्रांबस्था में वहें यहां पर प्रावस्थाओं की संच्छा कितनी होगी तो हमें देखे एक तो हमें यहां प्रावस्था इस सिस्टम के अंदर एक तो जड़े रहे हैं ठीक है वह एक मैल्ट कर दीशन तो दो प्रावस्था है गटक भी कितने हैं दो है तो यहीं हम चलते हैं इसके एरिया एक तो सेवन पॉइंट एरिया शैत्रफावर अब हम इस पूरे ग्राथ को देखे तो इस पर कौन कौन से एरिया होंगे उसको लोग देखते हैं तो इसके अंदर जो एरिया की बात करेंगे क्षेत्रफर की बात करेंगे तो पहला को आप देखेंगे मुझे दिखाए देरा जो आप लोगों भी दिखाए देरा है एस निए पहला कुम साम और उसके बाद आस तो टोटल आपको कितने एरी होगे चार शेत्र होगे अब हम देखेंगे इन चारों शेत्र पर से उपर वाला जो शेत्र होगा रीजन होगा वहां पर जीट और मेगनेश्या किस कंडीशन में हैं तो प्रिगली हुई अवस्ता में हैं इसलिए यह एक बाइवरियंट सिस्टम होगा क्या होगा एक बाइवरियंट सिस्टम होगा कैसे f एकवर्ट तो c-p plus 1 f एकवर्ट तो 2-1 plus 1 f एकवर्ट क्या हो जाएगा 2 ठीक है इसको बोलेगे इसको क्या क्या सकते है यह एक बीचर तंतिया नहीं कि पाइवरियंट सिस्टम होगा यह जब बाइवरियंट सिस्टम होगा तो इसमें ओपर वाला जो रिजन है वो पिगली वे वस्ता पूरी प्रेज़ट करना और नीचे वाला जो रिजन है वो सोलिड स्टेट को रिज़ट करना तो इन ग्राफ में इन शेत्र में A से C तक, C से B तक, B से E तक, E से B तक, यदि हम देखें तो उपर वाला शेर्ट रमेंटिव स्टेट का, तो नीचे वाला शेर्ट रेज़ों क्या, एडिया हो क्या हो, सॉयल स्टेट का, ये था हमारा जिंक मैगनेशन सस्क्राइब, जिंक मैगनेशन तंदर, यदि अभी तक आप अब हमारे यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है, तो आप सबस्क्राइब पहश्य करें, वीडियो अच्छा लगता है, लाइक पहश्य करें, और अपने दोस्तों के साथ इसको शेर करें, थैंक्यो इस्टूडेंट्स